किसान भायो आज हम बात करेंगे सबसे ज़्यादा उत्पादन देने वाले तर्बूज के टॉप पांच किसमों के बारे में जो 2023 में ताबर तोड उत्पादन दी है साथ ही ये पांच किसमे 2023 में टॉप मानी जा रही है जिसे आप अगले साल यानि 2024 में लगा कर अच्छी लाब ले सकते हैं तो किसान भायो आपको हम बता दें कि तर्बूज के टॉप किसमों के साथ साथ और कुछ मतपूर बातों का ध्यान रखना जरूरी होता है जिसे आपको अच्छा उत्पादन देखने को मिल सकती है और साथ ही आपको प्रोफिट भी अच्छा देखने को मिल सकती है तो किसान भायो चलिए हम जान लेते हैं उन बातों को कीन बातों का ध्यान रखना जरूरी होता है पहले नमर पर किसान भायो आपको तर्बूच की खेत में समय समय पर फैटिलाजर यानि खाद की जरूरत पड़ती है कि कौन सी खाद कॉब रालें जिसे आपको तर्बूच की अच्छी उत्पादन हो साथ ही समय समय पर सिचाई की भी जरूरत होती है दूसरे नमर पर किसान भाइओ आपको इस्परेज से डियूल का भी धियान रखना जरूरी होता है यानि दावा का इस्परेज समय समय पर कब और कैसे करें ताकि आपको तर्बूज का अच्छा उत्पादन हो तो किसान भायो आए हम बात करते हैं उन 5 तर्बूज के टॉप किस्मों के बारे में जो 23 में टॉप रही हैं तो किसान भायो इस वीडियो को पूरा देखना क्योंकि 5 चोर विराइटियां तर्बूज के टॉप विराइटियां मानी जा रही हैं हो सकता है आपके मार्केट में कोई बराइटिया ना मिले इसलिए वीडियो को अन तक देखिए नमस्कार किसान भाईो स्वागा थे अपने यूट्यूब चैनल में तो किसान भाईो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर लें और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को आउन कर लें ताकि हम कोई भी नया वीडियो अपलोड करूँ तो आपके यहां हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन चला जाए तो चलिए किसान भाईो वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं उन टाउप पांच किसमों के बारे में तो किसान भाईो पाहले नमबर पर आप तर्बूच के समनीच कमपनी के मादो सिट्स का चुनाव कर सकते हैं किसान भाईव पिछले चार साल से हम इस तर्बूच के वेराइटी के खेती करते आ रहे हैं जो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता आ रहा है यदि किसान भाईव इसके प्राइच की बात करें तो ये मार्केट में करीब 1300 रुपिया पर पोकेट के आसपास मिल जाता है जिसके वजन करीब 50 गराम के होते हैं यदि इसके बीज़दर की बात करें तो इसको आप 300 से 400 गराम पर एकड़ लगा सकते हैं किसान भाईव इस भेराइटी को तयार होने में करीब 60-65 दिन का समय लग ही जाता है इसके साथ साथ खाने में बहुत मीठा और फोलो का आकार आइताकार होता है यदि इसके वजन की बात करें तो इसका वजन करीब 3-4 केजी के आसपास होता है किसान भाईव इस तर्बूच के छिलके के रंग का हरा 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 होता है इसके सासती तर्बूच के अंदर का खाने वाला भाग लाल रंग के होते हैं जो देखने में बहुत या करसक होता है जिससे इसका डिमांड मार्केट में बहुत ज़्यादा हो जाता है इसके अलावा आपको मार्केट में इस तर्बूच के कीमत भी अच्छा मिल जाती है दूसरे नमबर पर किसान भाई वह आप तर्बूच के सकाटा कमपनी के साटो सिट्स का चुनाव कर सकते हैं किसान भाइव यह बहुत ही अच्छी किस्म की वराइटी मानी जाती है यदि किसान भाइव इसकी प्राइज की बात करें तो किसान भाइव इसकी प्राइज मार्केट में करीफ चौदासु रुपया के आसपास होता है जिसके वजन पचास गराम काता है इस तरबूज के छिल तिके गारा हारा और खाने में मीठा होता है तथा इसके खाने वाला भाग लाल होता है जो देखने में बहुत ही आकरसक होता है जिससे किसान भायो मार्केट में इसका डिमान बढ़ जाती है इसके साथ साथ इसका अच्छा रेट भी मिल जाती है किसान भायो इसको तयार होने में करीब 50-60 दिन का समय लगता है इसको आप 300-400 गराम पर एकड़ लगा सकते हैं यदि इसकी वजन की बात करें तो किसान भायो इसकी वजन 6-8 किलो गराम तक हो जाते हैं तिसरे नमबर पर किसान भायो आप तर्बूच के टाटा कमनी के मधुरस शिट्स का चुनाब कर सकते किसान भायो यह भी बहुत अच्छी किस्म की विराइटी मानी जाती है अधिक किसान भायो इसकी प्राइज की बात करें तो किसान भायो इसकी प्राइज मार्केट में करीब 1400 रुपिया के आस पास होता है इसके वजन 50 गराम होते हैं इस तर्बूच के छीर के गारा हारा औ करीब 60-70 दिन का समय लग ही जाता है इसको आप 300-400 गराम पर एकड़ की दर से लगा सकते हैं यदि इसके वजन की बात करें तो किसान भायो इसका वजन 7-8 किलो गराम तक हो जाते हैं चौथे नमर पर किसान भायो आप तर्बूज के सजेंटा कमपनी के सूपर कीवन सीट्ज का चुनाव कर सकते हैं किसान भायो ये भी बहुत अच्छी किस्म की वराइटी मानी जाती है यदि किसान भायो इसकी प्राइज की बात करें तो किसान भायो इसकी प्राइज मारकेट में करीब 26-07 रुपया के आज सपास हो जाता है जिसके वजन 50 गराम के होते हैं इस तर्बूच के छिलका हारा और ठाने वाला भाग लाल होता है जो देखने में बहुत हिया करसक होता है जिससे किसान भाईो मार्केट में इसका डिमान बढ़ जाती है इसके साथ साथ इसका अच्छा रेट भी मिल जाते हैं किसान भाईो इसको तयार होने में करीब 55-7 दिन का समय लगी जाता है इसको आप 250-300 गराम और एकर की दर से लगा सकते हैं यदि इसके वजन की बात करें तो किसान भाईो इसका वजन 7-8 किलो गराम तक हो जाते हैं पांचमे नमर पर किसान भाईो आप तर्बूच के सागर कमपनी के सागर किंग का चुनाव कर सकते हैं किसान भाईो ये भी बहुत अच्छी किस्म की वेराइटी मानी जाती है यदि किसान भायो इसकी price की बात करें तो किसान भायो इसकी price market में करीब 1600 रुपिया के यासवास मिल जाता है जिसका वजन 50 गराम का होता है इस तर्बूच के छिलके गारा हरा होते हैं खाने वाला भाग लाल होता है किसान भायो इसको तयार होने में करीब 70-80 दिन का समय लगी जाता है इसको आप 300-300 गराम पर एकड की दर से लगा सकते हैं यदि इसकी वजन की बात करें तो किसान भायो इसका वजन 5-6 किलो गराम तक होता है तो किसान भायो हमने तर्बूज के वेस्ट विराइटी के बारे में जनकारी दे दिये अगर आपको हमारे वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज एक लाइक कर दिजिएगा अगर आप इस चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सस्क्राइब कर दिजिएगा